Welcome to Cyber Aware Hub. जैसे जैसे इंटरनेट का उपयोग बढ़ता जा रहा है, वैसे ही इंटरनेट फ्रॉड भी बढ़ते जा रहे हैं। आजकल सभी लोग online shopping, money transfer, investment, business आदि सभी इंटरनेट के यूज से ही करते हैं। ऐसे में कुछ बुरे लोगों ने इंटरनेट पर फ्रॉड और स्कैम को अपना बिजनेस बना लिया है। ऐसे में हम सभी के मन में यह सवाल तो जरूर रहता होगा कि इंटरनेट पर खुद को सुरक्षित कैसे करें। यहीं पर कॉन्सेप्ट आता है VPN यानी Virtual Private Network. VPN के यूज से आप बिना सुरक्षा की चिंता किए फ्रीली इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। VPN एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में हर एक इंटरनेट यूजर को पता होना आवश्यक है। ये video आपको VPN के बारे में समझने में बहुत हेल्प करेगा। इस video को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं और VPN के बारे में डिटेल में जानते हैं। VPN ऐसी टेक्नोलॉजी है जो यूजर की location, online identity, IP address आदि को हाइड कर देती है, जिससे यूजर की कोई भी इंफॉर्मेशन ISP यानी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर या हैकर के पास नहीं जाती है। VPN पब्लिक नेटवर्क यूज करते टाइम आपको प्रोटेक्टेड नेटवर्क कनेक्शन प्रोवाइड कराता है। VPN आपके इंटरनेट ट्रैफिक को एनक्रिप्ट करता है और आपके ऑनलाइन आइडेंटिटी को हाइड कर देता है। ऐसे में थर्ड पार्टीज के लिए आपके ऑनलाइन एक्टिविटीज को ट्रैक करना और आपका डेटा चुराना मुश्किल हो जाता है। डेटा सुरक्षित करने के अलावा VPN के द्वारा किसी ब्लॉक वेबसाइट को भी एक्सेस किया जा सकता है। जैसे आप इंडिया में रहते हैं और किसी ऐसी वेबसाइट को एक्सेस करना चाहते हैं जो इंडिया में ब्लॉक है, तो आप VPN के द्वारा किसी दूसरे देश के लोकेशन से उस ब्लॉक वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं। अब जानते हैं आखिर VPN काम कैसे करता है। जब भी आप अपने वेब ब्राउजर में किसी वेबसाइट को ओपन करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं तो यह रिक्वेस्ट पहले आपके ISP जैसे जियो या एयरटेल के पास जाती है। ISP आपको उस वेबसाइट के सर्वर से कनेक्ट कर देते हैं। इसमें सर्वर और आपके बीच जो भी डेटा ट्रांसफर होता है उसकी सारी जानकारी ISP और वेबसाइट सर्वर दोनों के पास रहती है। इसमें आपका डेटा गोपनीय नहीं रहता है, इसीलिए VPN का इस्तेमाल किया जाता है। जब आप VPN use करते हैं तो एक VPN क्लाइंट आपके सिस्टम पर इंस्टॉल होता है। जब आप किसी वेबसाइट को ओपन करने के लिए रिक्वेस्ट करते हैं तो आपकी रिक्वेस्ट ISP से वेबसाइट सर्वर के पास ना जाकर VPN सर्वर के पास जाती है और फिर VPN सर्वर के थ्रू आप वेबसाइट सर्वर से कनेक्ट हो पाते हैं, जिससे ISP को नहीं पता होता आप कौन सी वेबसाइट ओपन कर रहे हैं और वेबसाइट सर्वर को भी आपकी आइडेंटिटी पता नहीं लगती है। VPN के दो बेसिक टाइप होते हैं, Remote Access VPN और site to site VPN. Remote access VPN के जरिए अपने रीजन में ब्लॉक्ड वेबसाइट या सर्विस को यूज किया जा सकता है और Remote Access VPN से अपनी कंपनी के प्राइवेट नेटवर्क से भी रिमोटली कनेक्ट हुआ जा सकता है। Site to Site VPN को राउटर टू राउटर VPN भी कहा जाता है। इस VPN का यूज ज्यादातर कॉर्पोरेट एनवायरनमेंट में किया जाता है।
खासकर जब एक कंपनी के कई लोकेशंस पर ऑफिसेज होते हैं। ऐसे में साइट टू साइट VPN ऐसा क्लोज इंटरनल नेटवर्क क्रिएट कर देता है जहां पर सभी लोकेशंस एक साथ सिक्योरली कनेक्ट हो पाते हैं। VPN के बेनिफिट्स के साथ इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है, जैसे कि slow speed, no cookies protection और नॉट टोटल प्रोटेक्शन। इतना सिक्योर होने के बावजूद VPN को कंप्लीट प्राइवेसी प्रोवाइडर नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि ये हैकर, गवर्नमेंट और आईएसपी से तो डेटा को हाइड कर सकता है, लेकिन खुद VPN प्रोवाइडर्स चाहे तो आपकी डिटेल्स देख सकते हैं। तो ऐसे में एक ट्रस्टवर्दी VPN प्रोवाइडर से ही सर्विस लेना बेहतर होता है। अधिकतर फ्री VPN ट्रस्टवर्दी नहीं होते हैं। फ्री VPN आपके डेटा को पूरी तरह से सिक्योर नहीं करते हैं और यह आपके डेटा को किसी थर्ड पार्टी के साथ भी शेयर कर सकते हैं, इसलिए फ्री VPN इस्तेमाल करने से आपको बचना चाहिए। आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.